तो हलो फ्रेंड्स एक बाफ से स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल सिल्मी फॉरेवर पर अब दोस्तों मच अवेटेड मूवी गदर टू एक दम बॉक्स आफिस को तहस नहस करने के लिए तैयार है अभी दोस्तों 6 दिन का समय बाती है गदर टू मूवी को होने के लिए लेगन 6 दिन पहले ही इसकी एडवान्ष बुकिंग बहुत ही जादा हो चुकी है और इसकी एडवांस बुकिंग इतनी हो चुकी है कि यह शारुख खान की यह पिछली मूवी पठान है उसके न congregation का record तोड़ेगी या नहीं तोड़ेगी तो चलिए हम आपको है तो चली हम एक एक करके आपको सभी चीजों की डिटेल देते हैं सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं नैशनल चेंज की तो पीवी आर से 12,100 टिकेट सॉल्ड आउट हो चुकी है आई नॉक्स से 8,600 टिकेट सॉल्ड आउट हो चुकी है सेंपोलिस से 9,350 टिकेट सॉल्ड जिया दोस्तों गदर्टू मूवी की देवन की 30,050 टिकेट सॉल्ड आउट हो चुकी है सिर्फ और सिर्फ नैशनल चेंज से अगर अब हम दोस्तों इसकी एडवांस बुकिंग की बात कर रहे हैं तो ये डाटा दोस्तों सुबए 5 बच के 57 मिनिट का है 5 अगस्त के दिन का जिया दोस्तों आज ही के दिन का 5 अगस्त के दिन का 5 बच के 57 मिनिट सुबए का है जिसमें दोस्तों इसकी एडवांस बुकिंग 2.42 करोड की हो चुकी है 2.42 करोड की इसकी एडवांस बुकिंग हो चुकी है जिसमें 90,885 टेकेट सॉल्ड आउट हो चुके है और जो एवर सोचे गदर तू मूवी कितनी बड़ी तवाही लाएगी वही दोस्तों अगर हम बात करते हैं इसके शोस की तो डेल्ली NCR में 443 इसको शो मिले हुए है जिसमें 19 almost full हो चुके है और 53 शोस feeling fast है वही पर दोस्तों मुंबई में इस मूवी को 313 शो मिले हुए है जिसमें एक almost full हो चुका है और 4 शो feeling fast है वही दोस्तों पूने में 111 शो मिले हुए है जिसमें से एक भी अभी तक almost full नहीं हुआ है लेकिन एक शो इसका feeling fast चल रहा है वही पर दोस्तों है दरावाद में इस मूवी को तोटल 2200 मिले हुए है जिसमें से एक almost full हो चुका है और 2 शो जो है वो विलकुल ही feeling fast चल रहे है इसे साब से दोस्तों देखा जाए तो गदर की मूवी बहुत ही बड़ा हमें गदर मचाती हुए दिखाई देगी अगर हम इस मूवी के बजट की बात करें तो 100 करोड रुपीज यानि कि 100 करोड रुपे इस मूवी का बजट है और यह अपने स्टार्ट के 3 दिन में ही ऐसा लगता है कि बहुत बड़ा कलेक्शन करके यह 100 करोड के बजट को भी क्रॉस कर लेगी अब आप बताईए कि आप कितने एकसाइटेड हैं कदर्टू मूवी देखने के लिए क्या आप 11 अगस्त को मूवी देखने जाएंगे कि नहीं हमें कमेंट में ज़रूर बताईए साथ ही मूवी से जुड़ी हर चोड़ी वडिय अपडेट के लिए सब्सक्राइब करके रखिए आपकी अपनी यूट्यूब चैनल फिल्मी फॉराइवर को